हेलो बच्चों, गुड मॉर्निंग। सभी बच्चों को बहुत बहुत गुड मॉर्निंग। चलिए बच्चों, आज हम लोग एक और एनसीईआरटी बुक लेकर के इंपॉर्टेंट चैप्टर कवर करने चल रहे हैं। और उससे पहले स्क्रीन पर देखिए बच्चों, आपके लिए हमारे singhsir की मुहिम डॉक्टर बनने का अधिकार सभी को है, इसी के तहत हम लोग बच्चों आप लोग को पूरा एनसीईआरटी लाइन बाय लाइन सारे क्वेश्चन कवर करा रहे हैं। तो <clears throat> बेटा आज हम लोग का आर्टिकल है work power energy. आर्टिकल है कौन सा बच्चों? Work power energy, जो कि चैप्टर नंबर सिक्स है। Work power energy chapter number six. और हम लोग जानते हैं बेटा work power energy collision, collision भी इसी लेसन में आता है। <clears throat> Work power energy collision के कम से कम एक या दो क्वेश्चन, तीन क्वेश्चन तक भी एग्जामिनेशन में आ जाते हैं। कभी-कभी ऐसा होता है एक क्वेश्चन वर्क का आ गया, एक एनर्जी में आ गया, कोई भी मोमेंटम एनर्जी वगैरह पे आ गया, एक क्वेश्चन कोलिजन पे आ गया। तो इसमें कभी-कभी दो से तीन क्वेश्चन तो इसी लेसन में मिल जाते हैं। अब बच्चों देखो, ये चैप्टर जो हम लोग पढ़ने चल रहे हैं, इसमें हमने इसको एक प्लानिंग के तहत तैयार किया है चैप्टर। प्लानिंग क्या है, ये चीज हम लोग इस चैप्टर को देखो रिवाइज करेंगे। तो इसमें बेटा <clears throat> देखो आप लोग देखिए जरा इसको, इसमें कैसे कैसे क्वेश्चंस हैं। इसमें आप लोग देख रहे हैं आर्टिकल दिया है, जैसे ये डॉट प्रोडक्ट है, डॉट प्रोडक्ट में ये क्वेश्चन दिया हुआ है, ये सब एग्जाम्पल है, एग्जाम्पल सिक्स पॉइंट वन। तो इसमें प्लानिंग क्या है बेटा हम लोगों की, इस चैप्टर को पूरा कवर हो जाए विद न्यूमेरिकल। क्या प्लानिंग है, ये जो न्यूमेरिकल्स हैं, ये न्यूमेरिकल सारे के सारे हम तुम्हें लाइन वाइज कराएँगे। कैसे कराएँगे, जो शॉर्ट एग्जाम्पल है, तो जो शॉर्ट एग्जाम्पल है वो हम लोग आज कवर करेंगे। शॉर्ट एग्जाम्पल के बाद क्या होता है बच्चों, एक्सरसाइज में पीछे वाले क्वेश्चंस आते हैं, एक्सरसाइज में पीछे वाले क्वेश्चंस आते हैं। देखो शॉर्ट एग्जाम्पल के बाद में एक्सरसाइज के क्वेश्चंस आते हैं। ये देखो बेटा, शॉर्ट एग्जाम्पल के बाद में ये देखो एक्सरसाइज के क्वेश्चन स्टार्ट होते हैं, एक्सरसाइज। तो हम लोग आज की डेट में ये लेक्चर हम लोग बच्चों तीन टर्म में खत्म करेंगे। ये चैप्टर हम लोग तीन लेक्चर में खत्म करेंगे, आज, कल और परसों। तो जो आज का लेक्चर होगा, आज के लेक्चर में हम तुम्हें शॉर्ट एग्जाम्पल कवर कराएँगे with key point and fundamental. जो भी फंडामेंटल एनसीईआरटी की बुक में दिया है क्वेश्चन को उसी बेसिस पे हम लोग सॉल्व करेंगे।
और <clears throat> कल और परसों जो दो दिन का समय होगा, उन दो दिनों में जो एक्सरसाइज के ये क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन हम लोग करेंगे। एक्सरसाइज में देखो बच्चों काफी क्वेश्चन है, तो ये जो एक्सरसाइज के क्वेश्चन है ये हम लोग अपने कल और परसों के लेक्चर में खत्म करेंगे और आज के लेक्चर में शॉर्ट एग्जाम्पल। तो प्लानिंग समझ गए होगे बेटा। तो अब हम लोग शॉर्ट एग्जाम्पल पे आते हैं। चलो शॉर्ट एग्जाम्पल देखो, ये पहला वाला एग्जाम्पल जो अभी हमने एनसीईआरटी की बुक में दिखलाया था। देखो बच्चों, जो मेन फंडामेंटल्स होते हैं वो हम तुम्हें इन एग्जाम्पल के साथ में बताएंगे। फंडामेंटल और जो की पॉइंट है वो साथ में कराते चलेंगे। तो एनसीईआरटी में जो थ्योरेटिकल पार्ट है, जो वहां पे फार्मूला वाला पार्ट है, वो इसी न्यूमेरिकल से पूरा कवर हो जाएगा। अब आप देखिए एग्जाम्पल 6.1 है। एग्जाम्पल कौन सा है ये? 6.1 और एनसीईआरटी का पेज नंबर है 115। चलो स्टार्ट करते हैं इस क्वेश्चन से। चलो बच्चों, सभी बच्चों को गुड मॉर्निंग। सारे बच्चे गुड मॉर्निंग बोल रहे हैं। सक्षम, मोहम्मद शाहिद, अभिषेक, सिद्धार्थ, अंगद, सभी बच्चों को गुड मॉर्निंग। चलो बेटा, तो आज का work power energy का एनसीईआरटी बुक से पहला क्वेश्चन ये है। क्या कह रहा है एग्जांपल 6.1, पेज नंबर इधर लिखा हुआ है। Find angle between force F is equal to 3i cap, 4j cap, minus 5e cap and displacement 5i, 4j plus 3k cap unit. Also find projection of F on D. जरा देखो बच्चों, ये एक्चुअली में वर्क डन निकालना है, तो इसका फंडामेंटल और की पॉइंट क्या है पहले हम तुम्हें ये बताते हैं। फंडा, फंडा एंड की पॉइंट क्या होता है ये पहले समझो। तो हम ये फंडा और की पॉइंट न्यूमेरिकल के साथ में बताएंगे, सारा चैप्टर अपने आप कवर हो जाएगा। क्या फंडा और की पॉइंट है? जो वर्क डन होता है वो फोर्स और डिस्प्लेसमेंट के डॉट प्रोडक्ट के बराबर होता है। फोर्स और डिस्प्लेसमेंट दोनों वेक्टर क्वांटिटी हैं। दो वेक्टर क्वांटिटी का डॉट प्रोडक्ट जो होता है वो स्केलर होता है, इसलिए वर्क डन स्केलर क्वांटिटी है, तो वर्क स्केलर हो गया। अब जो देखो बच्चों, एफ डॉट डी क्या होता है? F D cos theta. F dot D क्या निकला? F dot D, F dot D क्या निकला? F D cos theta. तो जो एंगल दोनों वेक्टर के बीच का है ये थीटा है। कैसे है देखो, मान लो ये फोर्स हो गया, ये डिस्प्लेसमेंट हो गया, ये हो गया एंगल, तो एफडी के बीच का एंगल हो गया थीटा। अब यहां पर हमसे पहले पार्ट में क्या बोला गया कि हमें एंगल निकालना है। एंगल का मतलब हमें क्या निकालना है, थीटा। अच्छा, अब सेकंड पार्ट देखो, सेकंड पार्ट कह रहा है find projection of F on D. F का डी के ऊपर प्रोजेक्शन निकालना है। तो एफ का डी के ऊपर प्रोजेक्शन क्या होता है जरा ये देखते हैं। प्रोजेक्शन का मतलब होता है बेटा एफ का डी के अलोंग कंपोनेंट। तो एफ का कंपोनेंट करो, एफ का कंपोनेंट डी के अलोंग हो जाएगा एफ कॉस थीटा, यानी कि हमें एफ कॉस थीटा निकालना है। एफ कॉस थीटा यहां से देख लो क्या आएगा, तो एफ कॉस थीटा आया एफ डॉट डी और अपॉन में ये डी आ गया। ये बेटा प्रोजेक्शन आ गया। ये क्या है, projection of F on D. इसको हम लोग क्या बोलेंगे, projection of F on D. F का डी के ऊपर ये प्रोजेक्शन आ गया। तो ये फंडामेंटल हो गया। अब की पॉइंट देखो, की पॉइंट में बच्चों क्या है कि जैसे एफ का डी के अलोंग हमें कंपोनेंट निकालना है, तो की पॉइंट क्या होता है कि एफ का डी के अलोंग कंपोनेंट होता है दोनों वेक्टर का डॉट प्रोडक्ट और upon magnitude of D. F का डी के अलोंग कंपोनेंट क्या होगा, एफ और डी का डॉट प्रोडक्ट और अपॉन दूसरा वाला वेक्टर यानी कि डी, डी का मैग्नीट्यूड। ये की पॉइंट हो गया, ये की पॉइंट हो गया बच्चों। चलो अब क्वेश्चन सॉल्व कर लो, फंडामेंटल की पॉइंट दोनों लिखे हुए, आंसर आ जाएगा। तो सबसे पहला है हमें ये एंगल निकालना है। तो एंगल के लिए देखो, एंगल, एंगल के लिए बच्चों ये फॉर्मूला लगा दो, cos theta F dot D upon F into D. Cos theta F dot D upon F into D. F और डी का डॉट प्रोडक्ट निकालो, three into five fifteen, four into four sixteen, five into three minus का फिफ्टीन। बच्चों एफ का मैग्नीट्यूड लिखो, अंडर रूट में क्या मिलेगा, three square nine, four square sixteen, five square twenty five. और डी का मैग्नीट्यूड लिखेंगे तो भी यही मिलेगा, फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन और थ्री का स्क्वायर नाइन। तो ये क्या मिला, फिफ्टीन फिफ्टीन कैंसिल हो गया, ये सिक्सटीन आया। और बेटा ये देखो कितना मिला, ट्वेंटी फाइव, ये पच्चीस पचास हो गया, under root fifty, under root fifty, ये फिफ्टी आ जाएगा। फिफ्टी आने का मतलब ये हो गया, देखो इसमें पॉइंट लगा करके एक जीरो बढ़ा दो तो जीरो कैंसिल हो जाएगा, पांच तिया पंद्रह, पांच दो पॉइंट थ्री टू आएगा, कॉस थीटा आ गया पॉइंट थ्री टू, तो थीटा हमें मिल गया बच्चों, थीटा कितना मिल गया देखो, कॉस इनवर्स 0.32। ये तो एंगल आ गया बच्चों, ये क्या मिल गया, एंगल मिल गया। वेरी गुड, आंसर भी आ गया बच्चों का, दानिश का आंसर आ गया, दीपा का आंसर आ गया, डॉली का आंसर आ गया, बिल्कुल सही। अच्छा, अब हमें दूसरा ये प्रोजेक्शन निकालना है, तो प्रोजेक्शन ये लिखा हुआ है बेटा, इसी में वैल्यू पुटअप कर दो तो ये प्रोजेक्शन मिल जाएगा F dot D. F dot D की वैल्यू देखो हमने ये 16 निकाला है, तो 16 और डी का मॉड कितना हो गया अंडर रूट 50। ये प्रोजेक्शन आ गया एफ कॉस थीटा, ये आ गया दूसरा आंसर, ये बच्चों दूसरा आंसर आ गया और ये कंप्लीट हो गया। चलो आगे चले बच्चों। तो बच्चों देखो एक बार हम रिपीट करते हैं, work power energy पूरे लेक्चर को हमने तीन पार्ट में डिवाइड किया है। आज हम केवल तुम्हें जो शॉर्ट एग्जांपल एनसीईआरटी के हैं वो बताएंगे और विद फंडा और की पॉइंट बताएंगे, हर क्वेश्चन का फंडा और की पॉइंट बताएंगे। और कल परसों के दिन में जो एक्सरसाइज के क्वेश्चन है वो हम तुम्हें लगवाएंगे, पूरा चैप्टर विद थ्योरी एनसीईआरटी कवर हो जाएगा। चलो सेकंड क्वेश्चन पे चलते हैं। सेकंड क्वेश्चन एग्जांपल है 6.2, पेज नंबर है 116। देखो बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। It is well known that raindrop falls under influence of the downward gravitational force and opposing resistive force. The latter is known to be proportional to speed of drop, but is otherwise undetermined. Consider a drop of mass 1 gram falling from height 1 kilometer. It hits the ground with speed of 50 meter per second. कह रहा है what is the work done by gravitational force और what is the work done by unknown resistive force. ये तो क्वेश्चन हुआ, ये तो क्वेश्चन हुआ। अब इस क्वेश्चन को जरा समझो, फंडामेंटल और की पॉइंट क्या है बेटा। तो पहले हम तुम्हें बताते हैं fundamental and key point. Rain drop, इसमें एक्चुअली में बच्चों लगता है कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी का फॉर्मूला, जिसको तुम लोग पढ़ते हो, वर्क एनर्जी थ्योरम भी पढ़ते हो। तो वर्क एनर्जी थ्योरम क्या है, उसका फंडा क्या है, उसको यहां अप्लाई कैसे करेंगे, पहले हम तुम्हें यह समझाएंगे, दोबारा क्वेश्चन पे आएंगे और फिर क्वेश्चन बहुत तेजी से सॉल्व हो जाएगा। चलो देखो, देखो इसका फंडामेंटल वर्क एनर्जी थ्योरम का बच्चों देखो फंडामेंटल क्या होता है। फंडा, फंडा देखो, very important funda, very important in physics. ये बच्चों जो हम तुम्हें फंडा इसका बताने जा रहे हैं ये पूरी physics में बहुत इंपॉर्टेंट है, पूरी physics में बहुत इंपॉर्टेंट। क्या फंडा है देखो, फंडा होता है जैसे तुमने पढ़ा work is equal to change in kinetic energy, जिसको हम लोग बोलते हैं वर्क एनर्जी थ्योरम। क्या बोलते हैं? Work energy theorem. इसको हम थोड़ा सा ज्यादा एक्सप्लेन करके बता रहे हैं, इसका थोड़ा सा थोड़ा मॉडिफिकेशन करते हैं, इसको मॉडिफाइड वर्क एनर्जी थ्योरम बोलते हैं। तो ये होता है क्या? Modified, modified work energy theorem. क्या होता है देखो, work done by all forces is equal to बच्चों होता है चेंज इन काइनेटिक एनर्जी। बहुत इंपॉर्टेंट है। Work done by all forces is equal to होता है चेंज इन काइनेटिक एनर्जी। अब work done by all forces, ये ऑल फोर्सेस कौन कौन से हैं? फोर्सेस कई तरह के होते हैं बच्चों, तो उन सारे फोर्स के वजह से जो वर्क डन है वो टोटल यहां लिख दो। कौन कौन से फोर्स होते हैं देखो, एक होता है वर्क डब्ल्यू एक्सटर्नल। क्या होता है? एक्सटर्नल फोर्स। एक्सटर्नल फोर्स जो हम लोग करते हैं, तो एक तो डब्ल्यू एक्सटर्नल हो गया, प्लस डब्ल्यू होता है फिर कंजर्वेटिव। क्या होता है? कंजर्वेटिव। कंजर्वेटिव फोर्स समझते हो ना, इलेक्ट्रिकल फोर्स, स्प्रिंग फोर्स है ना, magnetic force, gravitational force, central force, ये सब कंजर्वेटिव होते हैं। प्लस डब्ल्यू एनसी, एनसी का मतलब हो गया नॉन कंजर्वेटिव, डब्ल्यू एनसी का मतलब नॉन कंजर्वेटिव। ये इतने तरह के तो वर्क डन हो गए, वर्क डन जो कि फोर्स करते हैं, और चेंज इन काइनेटिक एनर्जी। ये बच्चों जो हम तुम्हें फंडा बता रहे हैं बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है। वैसे तो एक बच्चे ने, दानिश ने तो आंसर भी बता दिया, बिल्कुल सही आंसर बताया दानिश तुमने, लेकिन फिर भी बेटा ये फंडा समझना पड़ेगा। अच्छा अब जरा ध्यान दो बेटा, जो कंजर्वेटिव नेचर के फोर्स जो एक्सटर्नल होते हैं वो कौन से होते हैं? जैसे अगर हमने किसी पार्टिकल को ड्रॉप कर दिया तो हमने कोई वर्क नहीं किया तो एक्सटर्नल वर्क जीरो हो जाएगा, ये एक्सटर्नल होता है। अब कंजर्वेटिव, जो डब्ल्यू कंजर्वेटिव होते हैं, वो होता है change in potential energy minus में। डब्ल्यू कंजर्वेटिव हमेशा क्या होता है बच्चों? Change in potential energy minus में। W conservative change in potential energy minus में। तो ये यहाँ पे लिख दो तो ये मिलेगा W external minus delta U plus W non conservative is equal to delta K. इसको ऐसे लिख सकते हैं W external plus W non conservative is equal to delta K plus delta U. ये देखो एक फॉर्म और तैयार हो गई। अब अगर एक्सटर्नल वर्क डन जीरो है, कंजर्वेटिव वर्क डन जीरो है, तो delta K delta U is equal to zero हो जाएगा। और अगर नहीं जीरो है तो यहाँ पर वैल्यू रख करके हम लोग पूरे क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। ये फार्मूला बच्चों हर जगह वर्क एनर्जी थ्योरम में अप्लाई हो जाएगा। जैसे if W external zero, non conservative, non conservative कौन से फोर्स होते हैं? जितने भी फ्रिक्शनल फोर्स होते हैं। जैसे इसमें एयर ड्रॉप, ड्रॉप नीचे गिर रही है तो ड्रॉप के ऊपर एयर का फ्रिक्शन लगेगा, ये नॉन कंजर्वेटिव होगा। जितने भी फ्रिक्शन होते हैं वो नॉन कंजर्वेटिव होते हैं। अगर ये सब जीरो हो जाए देन हो जाएगा delta K plus delta U is equal to zero. ये बच्चों फंडा हमने बता दिया। कंजर्वेटिव ग्रेविटेशनल फोर्स होते हैं, माइनस डेल्टा यू होता है, ये यहाँ पे वैल्यू पुटअप कर दो तो ये फंडा मिल गया, फंडा मिल गया भैया। ये पूरा ये जो फंडा है कहीं पर भी कंजर्वेशन में किसी भी न्यूमेरिकल में हम अप्लाई कर सकते हैं। ये हो गया total mechanical energy is equal to zero. ठीक, अब आते हैं वापस क्वेश्चन पे। क्वेश्चन क्या कह रहा था देखो जरा, क्वेश्चन ये कह रहा कि consider a drop of mass one gram. एक ये ड्रॉप है, ये इसका मास कितना है वन ग्राम या माइनस थ्री किलोग्राम। ये, ये ड्रॉप ऊपर से गिर रही है, फॉलिंग, हाइट वन किलोमीटर। ये देखो यहाँ इसकी हाइट कितनी हो गई है बच्चों, यहाँ से हाइट हो गई कितनी, वन किलोमीटर या टेन क्यूब मीटर। अब हमें क्या निकालना है, हिट ग्राउंड स्पीड फिफ्टी। जब ये ड्रॉप ग्राउंड पे आ गई तो इसकी स्पीड कितनी हो गई, fifty metre per second. Work done by gravitational force. अब ग्रेविटेशनल फोर्स कौन सा है, कंजर्वेटिव है। पहला क्या बोला गया, work done by gravitational force, और ग्रेविटेशनल फोर्स कौन सा होता है, कंजर्वेटिव फोर्स होता है। तो इसके थ्रू वर्क डन निकाल लो बच्चों, ये केवल सिंपल हो जाएगा, यहाँ से यहाँ तक जब आएगी तो ये एमजीएच हो जाएगा। क्या हो जाएगा, एमजीएच, यानी कि कंजर्वेटिव या ग्रेविटेशनल फोर्स आ गया एम, एम की वैल्यू माइनस थ्री, जी और एच हो गया टेन क्यूब, तो ये कितना आ गया, टेन जूल आ गया। पहला पार्ट हो गया। अब सेकंड पार्ट देखो भैया, सेकेंड पार्ट कह रहा है what is work done by unknown resistive force. तो ये रेजिस्टिव फोर्स कौन सा है? नॉन कंजर्वेटिव। जितने भी फ्रिक्शनल रेजिस्टेंस होते हैं नॉन कंजर्वेटिव, ये नॉन कंजर्वेटिव वाला फोर्स है, है ना। तो इसमें हम लोग सिंपल कौन सा फॉर्मूला लगा दें, कौन सा फॉर्मूला लगा दें बच्चों बताओ। देखो अभी हमने तुम्हें फंडा बताया, ये बताया ना, ये बताया, देखो ये लगा दो तुम, ये वाला लगा दो, W external W non conservative delta K plus delta U, ये लगा दो बच्चों सेकंड पार्ट के लिए। W external W non conservative is equal to delta K और डेल्टा यू, ये वाला लगा दो बेटा। और हमने ये भी बताया था जो कंजर्वेटिव वर्क डन होता है ये वाला, ये, ये क्या होता है, ये डेल्टा यू के बराबर होता है। अब एक्सटर्नल फोर्स इसमें क्या लगेगा, कुछ नहीं, ड्रॉप ऊपर से गिर रही है तो इसमें एक्सटर्नल फोर्स कुछ नहीं लगा। और डब्ल्यू नॉन कंजर्वेटिव कौन सा हो गया, यही रेजिस्टिव फोर्स हो गया ये वाला, तो डब्ल्यू हो गया ये रेजिस्टिव फोर्स हो गया इज इक्वल टू, अब डेल्टा के निकालो बेटा, डेल्टा के का मतलब क्या हुआ, final kinetic energy minus initial, ये हो गया, और final minus initial delta K change हो गया, और डेल्टा यू लिख सकते हैं हम लोग final minus initial potential energy. ये डब्ल्यू रेजिस्टिव देखो निकल आएगा बेटा, अब कितना निकलेगा सॉल्व करो, W resistive is equal to final kinetic energy कितनी है यहां पर देखो half M V square, final यहां पर है, ये फाइनल है ये इनिशियल है, तो final kinetic energy half M V square और इनिशियल काइनेटिक एनर्जी यहां से ड्रॉप गिरना स्टार्ट हुई तो जीरो, तो minus zero plus final potential energy यहां की, ये फाइनल पोटेंशियल एनर्जी यहां पर हाइट जीरो हो जाएगी, हाइट जीरो, और इनिशियल पोटेंशियल एनर्जी यही हो जाएगी बच्चों, यहां जीरो कर देंगे तो यही वाली क्या हो जाएगी, इनिशियल पोटेंशियल एनर्जी। तो इनिशियल पोटेंशियल एनर्जी ये हम टेन रख देते हैं, ये टेन आ गया इनिशियल पोटेंशियल एनर्जी। अब यहां पे डब्ल्यू रेजिस्टिव निकला कितना, W resistive air resistance half M V square, mass हो गया ten to the power minus three, speed हो गई फिफ्टी का स्क्वायर और माइनस टेन, इसको सॉल्व करो तो इसको सॉल्व करेंगे, क्या आएगा बच्चों, ये आएगा, सॉल्व करो 25, 1.25 आएगा और माइनस टेन, तो ये माइनस में मिलेगा, माइनस में मिलेगा, minus eight point seven five joule. ये आंसर आ गया, माइनस में आएगा, प्लस में नहीं आएगा, माइनस में आएगा ना, माइनस का 10 है ज्यादा, माइनस में आएगा। तो ये बच्चों एक क्वेश्चन हो गया तुम्हारा फंडामेंटल विद फंडामेंटल। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, शॉर्ट एग्जांपल, एग्जांपल 6.3, एनसीईआरटी का पेज नंबर 117। चलो इसको देखो, कह रहे हैं a cyclist comes to skidding stop in 10 metre. During this process the force on cycle due to road 200 newton and directly oppose to motion. पहला पार्ट है how much work does the road on the cycle और how much work does cycle do on the road. देखो क्या कह रहे हैं, एक ये साइकिलिस्ट है, ये एक साइकिलिस्ट है, ये साइकिल से चल रहा है रोड पे और 10 मीटर चलने के बाद ये रेस्ट में आ जाता है। साइकिलिस्ट कम्स टू स्किडिंग। अच्छा, स्किडिंग का मतलब ये फिसलना होता है, 10 मीटर चलने पर फिसलना हो जाता है, जब 10 मीटर चलेगा तो स्किड होता है। इस प्रोसेस में रोड के थ्रू इतना फोर्स लगता है, रोड के थ्रू 200 फोर्स लगता है। वेरी गुड, डॉली रानी का आंसर आ गया, डॉली रानी ने बिल्कुल सही आंसर दिया, बिल्कुल सही है। देखो बेटा, रोड इसके ऊपर जो फोर्स लगाएगी वो फ्रिक्शनल फोर्स होगा, तो इसमें फंडा क्या होता है भाई, फ्रिक्शनल फोर्स हमेशा मूविंग के अपोजिट लगता है, कभी-कभी सेम डायरेक्शन में लगता है, लेकिन यहां पर तो अपोजिट लगेगा क्योंकि स्किड कर रहा है। तो फ्रिक्शनल फोर्स इधर लगेगा कितना, 200 न्यूटन। अब पहला पार्ट क्या बोला गया कि कितना वर्क रोड ने साइकिल के ऊपर किया, work done by road on cycle, work done by road on cycle. तो वर्क डन का फार्मूला हो जाएगा एफ डी कॉस थीटा। बच्चों ये तो सिंपल है, कोई प्रॉब्लम नहीं। फ्रिक्शनल फोर्स इधर लग रहा है और डिस्प्लेसमेंट इधर हो रहा है, तो फ्रिक्शन और डिस्प्लेसमेंट अपोजिट हो गए, तो थीटा पाई हो गया। फ्रिक्शन कितना हो गया 200, डिस्प्लेसमेंट 10 हो गया और कॉस पाई हो गया, कॉस पाई माइनस वन आ गया, तो माइनस कितना आ गया 2000 जूल। ये आंसर आ गया।
ये पहला आंसर आ गया। अब बच्चों सेकंड ऑप्शन भी एक है, बी पार्ट। बी पार्ट भी तो बोल रहा है बच्चों, तो बी पार्ट क्या कह रहा है कि how much work does cycle does the cycle do on the road. Cycle ने रोड के ऊपर कितना वर्क किया, तो क्या साइकिल रोड को चला पाएगी? बोलो, क्या साइकिल रोड को चला पाएगी? नो, रोड चलेगी नहीं, रोड में डिस्प्लेसमेंट ही नहीं होगा, तो साइकिल ने रोड के ऊपर कोई वर्क नहीं किया। Road no displacement on road, so work done by cycle on road is equal to zero. Zero आ गया। बिल्कुल सही बेटा, मजा आ रहा है एनसीईआरटी के क्वेश्चन करने में, एनसीईआरटी के क्वेश्चन विद फंडा। चलो आगे चलते हैं। नेक्स्ट एग्जाम्पल 6.4, एनसीईआरटी का पेज नंबर 118। <clears throat> चलो प्रज्ञा सिंह ने यस बोला, चलो अच्छा लग रहा है, क्वेश्चन करने में मजा आ रहा है ना। एनसीईआरटी में देखो बेटा, एनसीईआरटी में <clears throat> कुछ क्वेश्चन हमें छोड़ने भी हैं, लेकिन मैक्सिमम क्वेश्चन करने हैं, क्योंकि एनसीईआरटी ट्वेल्थ के हिसाब से कुछ में डेरिवेशन वगैरह होता है, वो हमें नहीं करने हैं। तो जो क्वेश्चन करने हैं वो हम सब तुम्हें इस लेसन के 3 दिन में कवर कराएँगे। आज केवल एग्जाम्पल। तो एग्जाम्पल क्या कह रहा है 6.4, in ballistic demonstration a police officer fires bullet of mass 50 gram with speed 200 metre per second. ये कुछ नहीं है, ये बेकार है। On the soft plywood of thickness 2 centimetre, the bullet emerges with only 10% of its initial kinetic energy. What is emergent speed of bullet? एक कोई डेमोन्स्ट्रेशन हो रहा है तो उसमें पुलिस, अ, जो है फायरिंग करके टेस्टिंग कर रहा है, तो टेस्टिंग में क्या कह रहा है देखो जरा, देखो बेटा इसमें क्या बोला गया, <clears throat> इसमें यह बोला गया कि एक प्लाईवुड की थिकनेस 2 सेंटीमीटर है, ये प्लाईवुड है, इसकी ये थिकनेस हो गई 2 सेंटीमीटर। इसमें एक बुलेट को फायर किया गया, बुलेट का मास है 50 ग्राम या माइनस थ्री किलोग्राम। स्पीड बुलेट की कितनी है 200 मीटर पर सेकेंड। और बुलेट जब यहाँ क्रॉस करती है तो 10% एनर्जी क्या हो जाती है, लॉस। तो फाइनल स्पीड निकालना है, इमर्जेंट स्पीड। जब बुलेट यहाँ से निकलती है तो 10% initial kinetic bullet emerges with only 10% initial, यानी कि अगर यहाँ पर काइनेटिक ENERGY इनिशियल के आई है तो इससे टकराने के बाद जब बुलेट निकलेगी तो फाइनल ENERGY हो जाएगी 10% ऑफ इनिशियल काइनेटिक ENERGY, ये हो जाएगी। यहाँ पर हमें निकालना क्या है, इमर्जेंट स्पीड, यानी कि ये फाइनल स्पीड निकालना है। ये क्वेश्चन है, बोलो समझ आया क्वेश्चन? भाई बुलेट जब यहाँ पे प्लाईवुड में जाएगी तो प्लाईवुड तो उसकी रेजिस्टेंस करेगा ना, प्लाईवुड में रेजिस्टेंस ऑफर करेगा, तो रेजिस्टेंस से उसकी काइनेटिक ENERGY कम हो जाएगी, स्पीड कम हो जाएगी। तो जब यहाँ काइनेटिक ENERGY मिली तो इनिशियल का 10% मिली, स्पीड निकालना है, वेरी सिंपल। अब इनिशियल काइनेटिक ENERGY पहले निकालो, तो इनिशियल काइनेटिक ENERGY लगाओ हाफ एम वी स्क्वायर, यही लगाओ, तो ये मिल गया हाफ, एम की वैल्यू रखो 50, 10 टू दी पावर माइनस थ्री, वी स्क्वायर हो गया 200 स्क्वायर, तो ये आया वन बाई टू फिफ्टी टेन की पावर माइनस थ्री, ये हो जाएगा 2 का 4 इंटू टेन की पावर 4, तो ये हो गया टू टू जा फोर, दो पंचे दस, ये 100 हो गया और 3, ये 1000 हो गया बच्चों। इनिशियल काइनेटिक ENERGY 1000 मिल गई, ठीक है। अच्छा अब इधर आ जाओ, अब हमें क्या निकालना है, फाइनल स्पीड निकालना है। तो इसके लिए के एफ इज इक्वल टू हो गया 10% के आई, और के एफ को कर दो हाफ एम वी एफ स्क्वायर, और ये हो गया 10% और इनिशियल हो गई 1000 के आई, ठीक है, दो जीरो कैंसिल हो गए, ये कितना आ गया 100, तो वी एफ स्क्वायर कितना आ गया, 2 इधर ले जाओ और मास नीचे ले जाओ, तो 200 और मास कितना है देखो ये 50, 10 टू दी पावर माइनस थ्री, एक जीरो कैंसिल, ऊपर ले जाओ 4, 40 इंटू टेन की स्क्वायर आ जाएगा। अब इसका बच्चों अंडर रूट निकालो कितना आएगा, वीएफ देखो बेटा अंडर रूट 40 का लगभग 6.3 हो जाएगा, अंडर रूट 40 का कितना हो जाएगा 6.3 और इंटू 100 कर दो, यानी कि लगभग 63 आएगा, 63 मीटर पर सेकेंड। आंसर कितना आ गया बच्चों, लगभग लगभग यही आएगा 63 64। प्रज्ञा तुमने 64 लिखा है, ठीक है, 63 पॉइंट समथिंग आएगा, तो 63 64 लिख सकते हैं। ये आंसर आ गया फाइनल स्पीड। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। एग्जाम्पल 6.5, एनसीईआरटी का पेज नंबर 119। देखो क्या कह रहा, A woman pushes a trunk on railway platform which has a rough surface. She applies a force of 100 Newton over Distance 10 meter. Thereafter she gets progressively tired and her applied force reduces initially with distance 50 Newton. The total distance through which the trunk has been moved 20 meter. Plot the force applied by woman and frictional force which is 50 Newton versus displacement. Frictional force 50 Newton है. Calculate the work done by two force over 20 meter. बहुत बढ़िया क्वेश्चन बच्चों, बहुत बढ़िया क्वेश्चन। चलो भाई, इसमें यह कह रहा है, एक कोई लेडी है, वो एक ट्रंक को रेलवे प्लेटफॉर्म पे धक्का मार रही है। तो जब धक्का मार रही है तो उसने 100 न्यूटन से फोर्स लगा करके 10 मीटर तक प्लैंक को स्लाइड करा दिया और उसके बाद में वो थक गई। अरे भाई, 100 न्यूटन का फोर्स काफी दूर तक जो है लगाया उसने प्लेटफॉर्म पे, कोई बॉक्स रखा है बड़ा सा हैवी, धक्का मारते मारते ले गई और 100 मीटर नहीं नहीं 100 न्यूटन फोर्स अप्लाई करके केवल 10 मीटर तक लेगी, उसके बाद थक गई। जब थक जाएगी तो क्या होगा, फोर्स कम हो जाएगा। तो फोर्स 50 न्यूटन हो गया और टोटल डिस्टेंस 20 मीटर चली। तो चलो यहाँ पे हम लोग बनाते हैं डायग्राम, इसका प्लॉट करो। ये फोर्स हो गया, डिस्टेंस, पहले फोर्स 100 न्यूटन है 10 मीटर तक, देखो ये फोर्स हो गया 100 न्यूटन, कितना डिस्प्लेसमेंट तक चला यहाँ पे 10 मीटर, 10 मीटर तक 100 न्यूटन का फोर्स अप्लाई किया। उसके बाद थक गई तो फोर्स कम हो गया 50 न्यूटन, और 50 न्यूटन के बाद में टोटल डिस्टेंस 20 मीटर चला, तो टोटल 20 मीटर का मतलब पहले 10 चल चुका है, जब 50 न्यूटन और अप्लाई करेंगे तो 10 मीटर और चलेगा, तो 10 मीटर और चला यहां तक। यहां पर ये कितना फोर्स हो गया 50, और ये डिस्टेंस और कितनी हो गई यहां से यहां तक 10 मीटर। अब उसके बाद क्या है देखो बेटा, उसके बाद यह है कि द टोटल डिस्टेंस 20 मीटर हो गई और उसके बाद फ्रिक्शनल फोर्स भी लग रहा है। फ्रिक्शनल फोर्स कितना है 50 न्यूटन, तो फ्रिक्शनल फोर्स तो निगेटिव होगा, अपोजिट डायरेक्शन में लगेगा। तो इसके लिए बच्चों क्या करेंगे हम लोग, देखो इसके लिए फ्रिक्शनल फोर्स नीचे बनाएंगे, ये हो जाएगा माइनस फिफ्टी न्यूटन। फ्रिक्शनल फोर्स कितना हो गया ये माइनस फिफ्टी न्यूटन, और ये पूरा यहां तक लगेगा। ये प्लॉट हो गया डायग्राम, ये डायग्राम बन गया।
तो अब हमें क्या निकालना है? Calculate work done by two forces over 20 metre. Two forces का मतलब कौन सा हो गया भाई? एक फ्रिक्शन और एक ऊपर वाला फोर्स, इन दोनों फोर्स के थ्रू वर्क डन निकालना है। अब इसका फंडा क्या है? की पॉइंट, की पॉइंट, फंडा की पॉइंट, की पॉइंट क्या है बेटा? देखो वर्क डन होता है फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट। जब कोई क्वांटिटी हमें निकालनी है और वो y और x एक्सिस पर गिवन क्वांटिटी के प्रोडक्ट के बराबर है तो हमें एरिया निकालना होता है। ये बेटा की पॉइंट होता है। अगर जो क्वांटिटी निकालनी है वो इसके और इसके प्रोडक्ट के बराबर हो जाए तो इसका मतलब हमें एरिया निकालना है, हमें एरिया निकालना है। तो एरिया पहले ऊपर वाला निकालो, ये वाला। तो ये जब एरिया निकालोगे तो इससे ये ऊपर वाले फोर्स यानी कि एक्सटर्नल वर्क डन से फोर्स आ जाएगा, और नीचे वाला निकालोगे तो फ्रिक्शन से वर्क डन आ जाएगा। यही क्वेश्चन पूछा गया। तो ऊपर वाला एरिया देखो, ये A1 हो गया, ये A2 हो गया। तो पहला वर्क डन आ जाएगा बच्चों, देखो पहला work done, work done by external force, work done by external force, area हो जाएगा A1 plus A2। A1 ये एरिया हो गया लेंथ इंटू विड्थ, तो 100 इंटू 10, 100 इंटू 10 और प्लस A2 एरिया ले लो, ट्रेपेजियम का फॉर्मूला लगा दो 1 by two, sum of heights 100 plus 50, 100 plus 50 into width का मल्टीप्लाई कर दो 10, ठीक है, ये टू फाइव जा टेन, ये आ गया 1000 और ये आ जाएगा 15 अपना 750। तो वर्क डन मिल गया 1750 joule. Work done by external force मिल गया 1750 जूल, ये एक्सटर्नल फोर्स के थ्रू वर्क डन मिल गया। अब वर्क डन बाई फ्रिक्शन निकालते हैं, वर्क डन बाई फ्रिक्शन ये वाला, तो इसमें ये एरिया ले लो, तो ये हो जाएगा माइनस फिफ्टी, नीचे की तरफ है वर्क डन तो प्लस माइनस दोनों होता है, ऊपर का एरिया पॉजिटिव ले लो तो वर्क डन पॉजिटिव आएगा, नीचे का एरिया निगेटिव ले लोगे तो वर्क डन निगेटिव आएगा। तो 50 और इंटू ये 20 हो जाएगा, तो ये माइनस वन थाउजेंड जूल आ गया। ये आंसर आ गया बच्चों। चलो नेक्स्ट चलते हैं बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन, एग्जाम्पल 6.6 देखो, पेज नंबर 120 का है। A block of mass 1 KG moving on horizontal surface with speed 2 meter per second enters a rough patch ranging 0.1 to 2.01 meter. The retarding force on block on this range is inversely proportional to x. X ये हो गया।
तो अब हमें निकालना है कि पॉइंट वन से 2.01 मीटर तक के की वैल्यू गिवन है यहाँ कांस्टेंट की। What is the final kinetic energy and speed of block as crosses this patch? जो पैच है वो कहां कहां पर है? ये पैच जो है ये कहां से कहां तक है? X is equal to point one metre से, ये x1 मान लो, x2 is equal to 2.01 metre, तो ये पैच है यहां से यहां तक। इनिशियल वेलोसिटी यहां पर कितनी है? 2 मीटर पर सेकेंड, और मास कितना है? 1 केजी। तो एक बॉक्स यहां से यहां तक ले जाते हैं, तो हमें यहां पर फाइनल काइनेटिक एनर्जी और फाइनल स्पीड ये बच्चों दोनों निकालना है। और इसके ऊपर जो रिटार्डेशन फोर्स लग रहा है वो फोर्स हो गया F minus K by X. तो इसमें बेटा की पॉइंट क्या होता है, ये कैसे करेंगे? की पॉइंट, यहां पर ये फोर्स वेरिएबल है, इसमें केवल वर्क एनर्जी थ्योरम लगा दो। की पॉइंट क्या होगा? Work energy theorem, W is equal to delta K. और जब फोर्स वेरिएबल होता है तो वर्क डन होता है x one to x two F D x, और डेल्टा के हो जाएगा final minus initial kinetic energy, ये निकलेगा। अब वैल्यू रख दो बेटा, देखो वैल्यू रख करके हम लोग सॉल्व करते हैं। तो x1 हो गया पॉइंट वन, ये हो गया 2.01। फोर्स की वैल्यू माइनस के बाई एक्स है, माइनस के बाहर कर दो, one by x d x. Final kinetic energy ही हमें निकालना है, के एफ लिखा है ना, फाइनल काइनेटिक एनर्जी स्पीड निकालना है, और K I initial kinetic energy लिख दो half M V square, half M V square. K की वैल्यू देखो ये पॉइंट फाइव गिवन है, तो के की जगह लिख दो माइनस में point five. One by x का इंटीग्रेशन करना है बच्चों, वन बाई एक्स का इंटीग्रेशन होता है एल एन एक्स या log base e x, log base e x, ये हो गया पॉइंट वन से टू पॉइंट जीरो वन। के एफ निकालना minus half M one V square two square, ये कैंसिल। अब इसको बच्चों सॉल्व करना है, सॉल्व करना आता है। चलो नेक्स्ट पेज पे अच्छी तरीके से इसको हम तुम्हें सॉल्व करके बता देते हैं। ये आया पॉइंट फाइव और लॉग एक्स की वैल्यू रख दो, ये आया माइनस में point five log base e x. अब देखो एक्स की वैल्यू कैसे रखेंगे बेटा, 2.01 माइनस पॉइंट वन, 2.01 माइनस पॉइंट वन, log 2.01 minus log base e point one, ये आ गया, ये आ गया बच्चों।
ये लॉग टू पॉइंट माइनस वन और के एफ माइनस टू हो जाएगा। इधर इस आ गया के एफ माइनस टू। इसको सॉल्व करना है बेटा, इसको log m minus log n का फार्मूला लगाओ, log m by n, log base e m by n, और के एफ निकालना है, ये टू इधर ले आओ, प्लस टू हो जाएगा, इधर के एफ बचेगा। इसको भी सॉल्व करो, ये माइनस में पॉइंट फाइव आएगा और बेस ई को बेस टेन में चेंज करो बच्चों। तो बेस ई को जब बेस टेन में हम लोग चेंज करते हैं तो तुम्हें मालूम है टू पॉइंट थ्री का मल्टीप्लाई करते हैं, और ये उसमें ऊपर नीचे टेन का मल्टीप्लाई कर दो तो ये ट्वेंटी पॉइंट वन हो जाएगा, प्लस टू के एफ। लॉग ट्वेंटी पॉइंट वन, लॉग ट्वेंटी पॉइंट वन को लॉग ट्वेंटी हम लोग मान लेते हैं, पॉइंट वन हटा देते हैं। तो इसको लिखो लॉग बेस टेन ट्वेंटी, क्यों बच्चों twenty minus point five two point three. Log twenty को बच्चों कैसे लिखेंगे, log base ten two plus log base ten into ten, two into twenty multiply करके टू इंटू टेन लिख दिया। Log m n log m plus log n होता है, प्लस टू के एफ, ये हो जाएगा point five into two point three. Log base ten two की वैल्यू पॉइंट थ्री होती है और इसकी वैल्यू वन हो गई के एफ। अब देखो ये वन पॉइंट थ्री हो गया, इसको सॉल्व करो, इसको मल्टीप्लाई करो, one point three into two point three और इंटू पॉइंट फाइव, तो ये minus one point five plus two आ जाएगा। तो फाइनल काइनेटिक एनर्जी मिल गई पॉइंट फाइव जूल। फाइनल काइनेटिक एनर्जी बच्चों कितनी मिल गई, पॉइंट फाइव जूल मिल गई। अब इससे <clears throat> फाइनल स्पीड निकाल लो, half m V F square, half m mass one था, वी एफ स्क्वायर ये पॉइंट फाइव हो गया, तो वी एफ स्क्वायर आ जाएगा टू फाइव वन आ जाएगा। वी एफ कितना आ गया, one metre per second. Final velocity one metre per second. ये आंसर आ गया भाई। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट एग्जाम्पल सिक्स पॉइंट सेवन पे आ जाओ भाई। एग्जाम्पल सिक्स पॉइंट सेवन, एनसीईआरटी पेज नंबर वन टू टू। देखो ये क्या कह रहा, A bob of mass m is suspended by light string of length L. It is imparted to horizontal velocity v naught at the lowest point A such that it completes a semicircular trajectory in the vertical plane with string becomes slack only reaching the topmost point C.
This is shown in figure. Figure अभी हम बना देते हैं, फिगर इसमें नहीं गिवन है। Obtain an expression for V naught, speed at points B and C, ratio of kinetic energy KB by KC at B and C, and comment on nature on trajectory of bob after it reaches the point C. अब बच्चों देखो इसका फंडामेंटल और की पॉइंट पहले देखो, फिर क्वेश्चन पे वापस। इसका फंडा देखो, फंडा एंड की पॉइंट। चलो देखो, कोई जब पार्टिकल वर्टिकल सर्कुलर मोशन करे और स्ट्रिंग हाईएस्ट पॉइंट पे स्लैक हो, उसका मतलब होता है एक कंप्लीट रेवोल्यूशन हो गया। इस क्वेश्चन में बोला गया है कि स्ट्रिंग हाईएस्ट पॉइंट पे स्लैक हो रही है। स्लैक का मतलब ढीली हो रही है, ढीली का मतलब हाईएस्ट पॉइंट पे जाके टेंशन जीरो हो रहा है। देखो जरा, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है और बड़ा इंपॉर्टेंट है, खूब आता रहता है इस पे बेस्ड क्वेश्चन। तो इसका पूरा फंडामेंटल देखते हैं जरा बढ़िया से, देखते हैं जरा, मजा आ जाएगा इस क्वेश्चन में। ये क्वेश्चन बड़ा मजेदार है भाई, तो इसमें मजा आ जाएगा तुम्हें। मान लेते हैं बेटा ये एक स्ट्रिंग है, इसकी लेंथ एल है, ये सेंटर है, यहां से पार्टिकल, ये लोएस्ट पोजीशन है। लोएस्ट पोजीशन से पार्टिकल को ऊपर फेंका गया। ये जरा पॉइंट्स देख लो कौन से कहां पर है। ये ए पॉइंट मान लो, यहां पर बी पॉइंट मान लो और हाईएस्ट वाला पॉइंट सी मान लो। अब अभी हमने क्या बोला, जब भी तुम्हें बोला जाए कि पार्टिकल हाईएस्ट पॉइंट पे स्लैक हो रहा है, स्लैक होने का मतलब यहां पे रस्सी ढीली हो रही है। रस्सी जब यहां ढीली होगी, रस्सी जब ढीली होगी यहां पे, यहां पे, तो यहां का टेंशन जीरो हो जाएगा। ये एक आंसर आ गया, अगर टेंशन पूछा जाए तो जीरो हो जाएगा। और जब रस्सी ढीली होगी तो हाईएस्ट पॉइंट पर मिनिमम वेलोसिटी होती है, जिसे क्रिटिकल वेलोसिटी बोलते हैं। और इस पॉइंट पे इस कंडीशन में वेलोसिटी हो जाएगी critical velocity under root G R. R का मतलब रेडियस, रेडियस लेंथ के बराबर है, तो जीएल हो गया। क्या हो गया? जीएल। अब देखो आंसर आ गए हमारे सामने। ये फंडा याद रखो, जब पार्टिकल हाईएस्ट पॉइंट पे स्लैक हो तो टेंशन जीरो और velocity under root G R, जो कि हाईएस्ट पॉइंट पर ये मिनिमम वेलोसिटी का फार्मूला होता है। मौत का कुआं, मौत के कुएं में जब मोटरसाइकिलिस्ट ऊपर जाता है ना, तो यही वेलोसिटी होती है। एक बाल्टी में पानी भर लो और बाल्टी को घुमाओ, इस तरह घुमाओ कि पानी ऊपर जाकर के बाल्टी से नीचे ना गिरे, तो वहां पर भी बाल्टी की वेलोसिटी भी अंडर रूट जीएल होती है। ये फार्मूला बड़ा इंपॉर्टेंट है, देखो कई जगह काम आ रहा है। तो अब यहां पर कितनी वेलोसिटी होती है ये तुम्हें देखना पड़ेगा। यहां पर जब ऊपर डोरी स्लैक होगी तो ये एक चक्कर करके यहां आ जाएगा, फिर दूसरा चक्कर नहीं हो पाएगा, दूसरा चक्कर नहीं हो पाएगा। तो इस कंडीशन में लोएस्ट पॉइंट पर वेलोसिटी होती है अंडर रूट फाइव जीएल।
यानी कि अगर किसी पार्टिकल को हम लोएस्ट पोजीशन पे अंडर रूट फाइव जीएल की वेलोसिटी दे दें तो पार्टिकल एक चक्कर करके वापस यहाँ पर आ जाएगा। ये तुम्हें याद रखना पड़ेगा, ये सब की पॉइंट है। और इस जगह पर बच्चों डोरी में टेंशन होता है पार्टिकल के वेट का छह गुना, सिक्स एम जी। पार्टिकल का वेट कितना है? एम जी। तो टेंशन होता है लोएस्ट पोजीशन पर six M G, velocity under root five G L. जैसे कोई तुमसे पूछे कि बताओ कितनी वेलोसिटी दे देगी एक चक्कर हो जाए, तो अंडर रूट फाइव जी एल। और टेंशन सबसे ज्यादा लोएस्ट पॉइंट पे होता है। हाँ बेटा बिल्कुल सही, under root three G L. Pragya, Pragya बिल्कुल सही है, तूने बिल्कुल सही आंसर दिया। बी पॉइंट पर वेलोसिटी होती है अंडर रूट थ्री जी एल और बी पॉइंट पे टेंशन होता है थ्री एम जी। ये बेटा फंडा और की पॉइंट हो गया, ये तुम्हें याद करना पड़ेगा। <laughs> ए, रिया नरेंद्र कौन है, कह रही है sir you are the best chemistry teacher. <laughs> अरे बेटा ये केमिस्ट्री की क्लास है क्या? देखो जरा, तुम्हें कोई गलत फहमी हो गई है। हाँ, ये केमिस्ट्री चल रही है क्या? ये केमिस्ट्री की क्लास थोड़ी नहीं है, ये physics चल रही है बेटा रिया। चलो आ जाओ, देखो तो ये वाले फंडामेंटल पॉइंट तुम्हें याद करने पड़ेंगे। अब इसी से रिलेटेड क्वेश्चन है, क्वेश्चन कर लो, एक बार में आंसर आ जाएगा, समझ आ जाएगा। चलो देखो क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन पे आते हैं। <clears throat> तो क्वेश्चन क्या कह रहा है देखो भाई, ये बॉब है, लेंथ एल है और रिवॉल्व किया जा रहा है। हम लोग जरा यही डायग्राम बना ले बच्चों। ये बॉब है, रिवॉल्व किया जा रहा है, ये, ये हमने वही डायग्राम बना लिया। आ, कह रहा है कि हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी लोएस्ट पॉइंट पे, यहां पर लोएस्ट पॉइंट ए है, हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी वी नॉट है। It complete semi circular trajectory vertical plane with string becomes less only reaching the top most point C. Top most point C है, यहां पर स्ट्रिंग क्या हो रही है, स्लैक हो रही है, तो यहां पर टेंशन क्या हो जाएगा, टीसी जीरो हो जाएगा। यहां पर वेलोसिटी अभी हमने बताया क्या हो जाएगा, सी पर अंडर रूट जीएल हो जाएगा। और अब वी नॉट निकालना है, ये वी नॉट क्या होगा, अभी हमने बताया बेटा कितना होगा, अंडर रूट फाइव जीएल होगा। तो वी नॉट आंसर आ गया फाइव जीएल। और क्या निकालना है, second speed at point BC, B ये वाला पॉइंट है तो बी पर भी स्पीड अभी हम लोगों ने समझ लिया क्या होगा, V B under root three G L. और सी पर भी स्पीड आ गई, तो सी पर भी स्पीड आ गई, बी पर भी स्पीड आ गई, और वी नॉट भी निकल आया, लोएस्ट पॉइंट पर भी स्पीड आ गई, आ गई।
अच्छा, और एक बार फार्मूला लिखा दें, चलो लिखा देंगे, लिखा देंगे, लिखा देंगे। हाँ, ये स्पीड निकल आई। अब क्या बोला गया, केबी और केसी काइनेटिक एनर्जी निकालो, केबी अपॉन केसी। केबी का मतलब हो गया हाफ एम वीबी स्क्वायर, केसी का मतलब हो गया हाफ एम वीसी स्क्वायर, एम बाई टू एम बाई टू कैंसिल, वीबी स्क्वायर ये रखो थ्री जी एल और वीसी रखो जीएल स्क्वायर करने के बाद जीएल कैंसिल, तो आंसर आ गया थ्री बाई वन, यानी कि केबी बाई केसी का आंसर थ्री बाई वन आ गया। अब लास्ट पार्ट कह रहा है comment on nature trajectory of bob after reaches point C. देखो जब पॉइंट सी पे मान लो पहुंचा और अगर यहां रस्सी टूटेगी, अगर मान लो रस्सी टूटी तो ये ऑब्जेक्ट टेंजेंट के अलोंग स्ट्रेट लाइन में फ्लाई कर जाएगा। ये कमेंट हो गया। चलो आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाओ बच्चों। क्वेश्चन नंबर 6.8 एनसीईआरटी पेज नंबर 1 2 3। चलो इसमें देखते हैं क्या क्वेश्चन है, फिर फंडा इसका। To simulate car accident, auto manufacturer study the collision of moving cars with mounted spring of different spring constant. Consider a typical simulation with car of mass 1000 kg moving with speed of 18 kilometer per hour on smooth road and colliding with horizontally mounted spring of spring constant इतना. What is the maximum compression of spring? Car accident से बचाने के लिए एक जो है मैन्युफैक्चरर है स्प्रिंग को मैन्युफैक्चर करता है, तो उसने कार को स्प्रिंग से टकरा के देखा कि कितना जो है स्प्रिंग में कंप्रेशन हो जाए कि कार में एक्सीडेंट अवॉइड हो जाए। ये एक एक्सपेरिमेंट कर रहा है, है ना। देखो जरा ध्यान दो, इसका फंडा देखो, पहले फंडा देखो तो क्वेश्चन अपने आप हो जाएगा। फंडा, फंडा एंड की पॉइंट, फंडा एंड की पॉइंट देखो बच्चों, ध्यान दो। जैसे मान लो कोई ऑब्जेक्ट है ये और यहां पर एक स्प्रिंग है। ऑब्जेक्ट को हमने यहां पर काइनेटिक एनर्जी दे दिया के या वेलोसिटी we दे दिया, तो के को क्या लिख सकते हैं, हाफ एम वी स्क्वायर। के को हम क्या लिख सकते हैं, हाफ एम वी स्क्वायर, हाफ एम वी स्क्वायर। अब ऑब्जेक्ट जब ये आगे जाएगा तो स्प्रिंग से टकराएगा। अब जब ऑब्जेक्ट स्प्रिंग से टकराएगा बच्चों तो स्प्रिंग में मैक्सिमम कंप्रेशन क्या होगा?
है ना। देखो जरा, जब ये ऑब्जेक्ट जा करके स्प्रिंग से टकराएगा तो क्या होगा? जब ऑब्जेक्ट स्प्रिंग से टकराएगा तो स्प्रिंग कंप्रेस हो जाएगी, दब जाएगी। ये देखो, ये ऑब्जेक्ट जैसे ही टकराएगा तो स्प्रिंग में क्या हो जाएगा? कंप्रेशन। और अगर तुमसे बोलता है मैक्सिमम कंप्रेशन हो जाए, ये कंप्रेशन हो गया एक्स, अगर मैक्सिमम कंप्रेशन होता है तो मैक्सिमम कंप्रेशन में हमेशा इसकी जो काइनेटिक एनर्जी होती है यहां पर आके जीरो हो जाती है। इसकी काइनेटिक एनर्जी जीरो होने का यह मतलब है कि ये अपनी पूरी पूरी एनर्जी स्प्रिंग को दे देगा। जब पूरी एनर्जी स्प्रिंग को दे देगा तो इसकी अपनी खुद की एनर्जी जीरो हो जाएगी और स्प्रिंग में मैक्सिमम कंप्रेशन हो जाएगा। बोलो बात समझ आ गई? तो यहां पे कंजर्वेशन एनर्जी अप्लाई कर सकते हैं। तो यहां पर कंजर्वेशन एनर्जी से ये हो जाएगा half M V square kinetic energy, और इसने एनर्जी किसको दे दी? स्प्रिंग को, तो स्प्रिंग के लिए हो जाएगा हाफ के एक्स स्क्वायर। ये बच्चों आ गया की पॉइंट एंड फंडामेंटल। ये क्या मिला? फंडामेंटल एंड की पॉइंट, ये मिल गया। और यही यहां पर बोल रहा है, बस ऑब्जेक्ट की जगह क्या हो गया? कोई कार हो गई, ये कार हो गई, कार यहां से जब टकराएगी स्प्रिंग से तो स्प्रिंग में हमें निकालना है मैक्सिमम कंप्रेशन। इसी में वैल्यू रख दो, आंसर तुम्हें मिल जाएगा। देखो कितना आएगा आंसर। किसी बच्चे ने आंसर बताया टू आएगा, दो मीटर, बिल्कुल सही बताया। चलो हाफ हाफ कैंसिल हो गया। मास वन थाउजेंड केजी कार का है, कार की स्पीड है एटीन किलोमीटर पर आवर, तो इसे मीटर पर सेकंड में चेंज कर लो फाइव बाई एटीन से, होल स्क्वायर। के की वैल्यू है six point two five into ten cube, और यहां पे एक्स मैक्सिमम निकालना है, ये मैक्सिमम कंप्रेशन निकालना है। एटीन कैंसिल हो गया, वन थाउजेंड ये ट्वेंटी फाइव हो गया, six point two five ten cube x square max ten cube ये यहां से कैंसिल हो गया। और बेटा एक्स निकाल लो, सॉल्व करके दो मीटर मिल जाएगा तुम्हें। कितना मिलेगा? टू मीटर आंसर आ गया, टू मीटर आंसर आ गया। चलो आगे चलते हैं, नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है six point one one, example page number one twenty eight. Shilpa Maurya क्या कह रही है? सर सुनिए, सुनाइए बेटा, कुछ पूछना है? शिल्पा कह रही है सर सुनिए, तो बेटा क्या पूछना है?
चलो टाइप कर देना, हम बता देंगे। क्वेश्चन है, an elevator can carry maximum load of 1800 kg elevator plus passenger is moving up with constant speed 2 meter per second. The frictional force opposing the motion 4000 Newton determine maximum minimum power delivered by motor to elevator in watts as well as horsepower. देखो बेटा ध्यान दो, ये क्वेश्चन अभी, अ, two thousand I think twenty one या 21 में आया पिछले साल, ये क्वेश्चन पूछा गया, ए आई पी एम टी में आया हुआ है। तो क्या कह रहा है, एक एलिवेटर है, एक एलिवेटर है, एलिवेटर का मतलब लिफ्ट मान लो, लिफ्ट जो है ये ऊपर जा रही है, इसका मैक्सिमम लोड कितना है 1800 है ना, इसमें एलिवेटर पैसेंजर सब कुछ ऐड है, टोटल मास इतना है। ये लिफ्ट ऊपर जा रही है और इसकी स्पीड क्या है, कांस्टेंट 2 मीटर पर सेकेंड, स्पीड कांस्टेंट है। फ्रिक्शनल फोर्स 4000 है, तो फ्रिक्शनल फोर्स किधर लगेगा, नीचे 4000। अब ये कह रहा है कि कितनी पावर डिलीवर होगी ये लिफ्ट ऊपर चली जाए, यानी कि लिफ्ट में जो मशीन होती है कम से कम कितनी पावर होगी ये लिफ्ट को ऊपर ले जाए। अब बेटा देखो पावर कैसे निकालोगे, टोटल फोर्स निकालो इंटू वेलोसिटी कर दो, पावर निकल आएगा। लेकिन इसके लिए यह देखना पड़ेगा कि लिफ्ट टोटल कितना वेट सहन कर रही है। देखो एक तो फ्रिक्शन हो गया है ना, और दूसरा इसमें नीचे की ओर वेट टोटल एमजी हो गया। टोटल वेट कितना हो जाएगा, एम एटीन हंड्रेड और जी टेन हो गया। तो एफ नेट टोटल वेट हो गया, F net is equal to this plus this, friction भी तो नीचे लग रहा है, वेट भी नीचे लग रहा है, तो इन दोनों को कंपनसेट करना है, उतनी पावर अप्लाई करना है। तो टोटल वेट हो गया 18,000 और 4,000, आठ चार बारह, बाईस हजार एफ नेट हो गया ये। अब तुम्हें क्या निकालना है बच्चा, क्या निकालना है बच्चा बोलो? पावर, पावर होता है F into V, F net हो गया 22,000, स्पीड है 2, आंसर आ गया 44,000 वॉट। ये वॉट में आ गया बेटा पावर, ये पावर किसमें आ गया, वॉट में। लेकिन इन्होंने बोला हॉर्स पावर में भी निकालो, तो हॉर्स पावर के लिए क्या करेंगे, हॉर्स पावर के लिए 746 का डिवाइड कर दो, एक हॉर्स पावर एक वॉट, 746 वॉट होते हैं, 746 का डिवाइड करो, अबाउट 59 हॉर्स पावर आ जाएगा। दोनों आंसर आ गए, बिल्कुल ठीक। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम लोग पहुँचते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, एनसीईआरटी पेज नंबर 130, एग्जांपल 6.12। इसमें कुछ प्रोसेस भी दे दिया है, slowing down of neutron. Neutron slow down हो जाता है तो उसके लिए देखो क्या कह रहा है और कैसे समझेंगे फिर फंडा और की पॉइंट। कह रहा है in nuclear reactor a neutron of high speed ten power seven metre per second must be slow to 10 cube meter per second so that it can have high probability of interacting with isotope uranium and causing it to fission. Show that, यहां से देखो, show that neutron can lose most of kinetic energy in elastic collision with light nuclei like deuterium or carbon which has mass of only few times the neutron mass. The neutron making up the light nuclei usually. ये देखना है एक्चुअली में। देखो इसमें कहना क्या चाहता है, देखो <clears throat> ये क्वेश्चन तो ठीक है, इसमें तुम्हें फंडामेंटल मिलेगा, तो जरा ध्यान दो कहना क्या चाहता है। इलास्टिक कोलिजन में क्या होता है बेटा, अगर एक पार्टिकल दूसरे से टकराता है तो अपनी काइनेटिक एनर्जी का ज्यादा लॉस कर देता है, बस वही इसमें समझाना है, समझाने के लिए बोला गया है। जैसे मान लो अब इसका देखो, एक पार्टिकल जब दूसरे से टकराता है तो अपनी एनर्जी को लॉस कर देता है, बस ये हमें दिखाना है। तो इसके फंडा और की पॉइंट देखो, फंडा एंड की पॉइंट, फंडा एंड की पॉइंट, इसको देखो फंडा और की पॉइंट क्या है, जरा ध्यान दो। जैसे मान लो एक मास m1 है, इधर v वेलोसिटी से जा रहा है, है ना, v वेलोसिटी से जा रहा है, <clears throat> और एक मास ये m2 है, ये m2 रेस्ट में है, इसकी वेलोसिटी क्या मान लो u1, और इसकी वेलोसिटी क्या मान लो u2, 0 रेस्ट में है। तो जब ये इससे टकराएगा तो ये अपनी एनर्जी का लॉस कर देगा और मैक्सिमम एनर्जी ट्रांसफर m2 को कर देगा। बोलो बच्चों, तो ये अपनी एनर्जी का लॉस जब करेगा तो ये गेन कर लेगा और ये अपनी खुद की एनर्जी लॉस कर देगा। तो loss in energy, fraction of loss of energy या percentage of loss of energy in first particle क्या होता है, percentage loss of energy in first particle after collision with second particle. ये फार्मूला तुम्हें याद करना पड़ेगा कि पहले में कितना लॉस होता है। परसेंटेज काइनेटिक एनर्जी फार्मूला होता है four M one M two upon M one plus M two का होल स्क्वायर इंटू हंड्रेड कर दोगे तो ये परसेंट निकल आएगा, ये लॉस होता है बेटा।
अब जरा देखो इन्होंने क्या बोला, न्यूट्रॉन टकरा रहा है ड्यूटेरियम से, यही तो होता है फिजन में। तो पहले को तुम मान लो क्या न्यूट्रॉन, तो न्यूट्रॉन का मास कितना हो जाएगा एम, दूसरे को ड्यूटेरियम मान लो तो इसका मास डबल होता है, ये टू एम हो जाएगा, ये रेस्ट में। अब जब ये इससे टकराएगा तो देखो जरा कितनी काइनेटिक एनर्जी लॉस करेगा। निक-, यहाँ पे रख दो फोर एम वन एम हो गया, एम टू टू एम हो गया, ये हो गया थ्री एम का होल स्क्वायर, फोर टू जा एट बाई नाइन इंटू हंड्रेड, लगभग कितना परसेंट आएगा बच्चों देखो एट, लगभग लगभग एटी एट नाइनटी परसेंट आ जाएगा। तो अब जरा ध्यान दो, यही वो बोल रहा है, न्यूट्रॉन जब टकराया दूसरे वाले से तो 88% एनर्जी का लॉस हो गया। वही ये कह रहा है show that maximum energy loss, तो यही कह रहा है देखो show that neutron lose most of kinetic energy with elastic collision, तो इलास्टिक कोलिजन में मैक्सिमम एनर्जी का लॉस हो गया। हो गया बच्चों। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन देखो बेटा, ये नेक्स्ट क्वेश्चन तो बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है, गजब का क्वेश्चन है एनसीईआरटी बुक का। एग्जाम्पल 6.13 देखना, पेज नंबर है 131। गजब का क्वेश्चन है बेटा, बहुत अच्छा क्वेश्चन। जरा देखो क्या कह रहा, consider the collision depicted in figure 6.10। ये फिगर बना हुआ है, to be between two billiard balls with equal masses m1 m2. The first ball is called the cue while the second ball is called the target. The billiard player wants to sink the target ball in a corner of pocket which is at angle 37 degree. Assume that collision elastic and friction and rotational motion not important. Obtain theta 1. Billiard होता है ना, बिलियर्ड बॉल में क्या होता है, बॉल को रॉड से मारा जाता है, तो बॉल को ऐसे मारेंगे तो दूसरी बॉल टकरा के उधर कॉर्नर पे चली जाएगी, वही कैरम जैसा होता है। तो वही यहाँ पर ये डायग्राम गिवन है कि जो प्लेयर है इस बॉल से इस बॉल को मारेगा तो एक बॉल इधर चली जाएगी और दूसरी बॉल इधर जाएगी कॉर्नर पे, यहाँ कॉर्नर पे चली जाएगी। तो इसके लिए ये वाला एंगल हमें थीटा वन निकालना है और जो नीचे वाला एंगल थीटा टू है वो 37 डिग्री गिवन है। अब इसका फंडा और की पॉइंट देखो, फंडा एंड की पॉइंट, इसका फंडा और की पॉइंट आप देखिए जरा क्या मिलेगा, ध्यान दो। देखो बेटा, ये एक बॉल मास एम, एम वन एम है, दोनों का मास बराबर है, और एक ये बॉल है, ये मास एम टू है, ये भी एम है। इसको तो वेलोसिटी दी गई, ये देखो दिया है, ये इनिशियल वेलोसिटी है, लेकिन ये रेस्ट में अभी है, ये इस जगह पे क्या है, यहाँ पे अभी रेस्ट में है, और साथ में इलास्टिक कोलिजन है, ये भी दिया। देखो कैसा कोलिजन है, कोलिजन इलास्टिक, इसमें कई बातें देखनी पड़ेंगी, कोलिजन इलास्टिक है। तो जब ये बॉल इससे टकराएगी तो टकराने पर ये बॉल इधर भागेगी, ये बॉल इधर भागेगी और ये वॉलीबॉल टकरा के नीचे आ जाएगी, ये इधर भागेगी। यही बीच का एंगल ये वाला थीटा वन निकालना है और ये थीटा टू थर्टी सेवन दिया हुआ है। बोलो बच्चों, अब इसका देखो फंडामेंटल क्या है, की पॉइंट क्या है। देखो बेटा, अगर, अगर इफ कोलिजन कैसा हो, इफ कोलिजन हो पहला इलास्टिक, पहला क्या कोलिजन है, इलास्टिक, इलास्टिक कोलिजन है। अगर कोलिजन इलास्टिक हो, दूसरा मास दोनों के बराबर हो, बराबर हैं, तीसरा सेकंड पार्टिकल रेस्ट में हो, M two is in rest, ये रेस्ट में है, ये रेस्ट में है। चौथा टू डी कोलिजन हो, कैसा कोलिजन होना चाहिए, टू डी, तो टू डी कोलिजन भी है। देखो बच्चों, अगर ये चार चीजें सेटिस्फाइड हो रही हैं, कोलिजन इलास्टिक है, मास बराबर है, दूसरा रेस्ट में है, टू डी कोलिजन है, तो हमेशा बेटा टकराने के बाद, टकराने के बाद इनके बीच का जो एंगल होता है, टकराने के बाद ये वाला जो टोटल एंगल होता है थीटा वन प्लस थीटा टू, ये हमेशा 90 होता है। यानी कि जब ये कंडीशन सेटिस्फाइड कर जाएं तो दोनों बॉल एक दूसरे से 90 डिग्री पर फ्लाई कर जाती हैं, दोनों बॉल एक दूसरे से 90 डिग्री पर फ्लाई करती हैं, ये याद रखना है। ये की पॉइंट हो गया, फंडामेंटल की पॉइंट दोनों हो गया। अब देखो ये फार्मूला हो गया, ये क्या हो गया, फार्मूला हो गया, ये क्या हो गया, फार्मूला। थीटा वन थर्टी नाइन रख दो plus theta two is equal to ninety. Theta two अच्छा है, थीटा टू, थीटा टू गिवन है, थीटा वन निकालना, थीटा टू थर्टी सेवन, थर्टी सेवन है ना, हाँ, और प्लस नाइनटी इज इक्वल टू नाइनटी। तो थीटा वन निकल आया ninety minus thirty seven, fifty three degree answer आ गया, फिफ्टी थ्री डिग्री आंसर आ गया बच्चों, फिफ्टी थ्री डिग्री आंसर आ गया। आंसर कितना आया, फिफ्टी थ्री डिग्री। तो ये बच्चों हम लोगों ने आज एक बहुत अच्छा काम किया कि work power energy कोलिजन में जितने शॉर्ट एग्जांपल हैं, एक आध हमने छोड़े हैं इसमें, जो बेकार एक आध शॉर्ट एग्जांपल है वो छोड़ दिए हमने, बाकी जो मेन एग्जांपल है सारे कवर हो गए। अब कल और परसों दो दिन यही क्लास होगी, इसी समय पर होगी। इसमें जो एक्सरसाइज के पीछे क्वेश्चन है एनसीईआरटी बुक के, वो हम तुम्हें दो दिन में पूरे कवर कराएंगे विद फंडा एंड की पॉइंट।
ओके बच्चों, चलो ओके बच्चों, बाय बाय, हम लोग कल मिलते हैं। Okay bye bye.